जिन व्यक्तियों का शुक्राणु कम हो, जिन लोगों की इम्यूनिटी पावर कम हो, जिन लोगों के शरीर में कमजोरी का प्रवेश हो और शरीर बलिष्ठ ना हो, ऐसे लोग यदि इसको सेवन करें तो शरीर में तेज़ी से बल का भंडार होता है और साथ ही साथ हमारी स्तंभक शक्ति बहुत इम्प्रूव होती है। दोस्तों प्रणाम। दुनिया का सबसे अच्छा आयुर्वेदिक दवाखाना हमारी रसोई है। उस रसोई में कुछ मसाले ऐसे विद्यमान हैं, यदि हम उचित मात्रा में नियमित रूप से सेवन करें तो ऐसा हो नहीं सकता कि हमारी बीमारियां दूर ना हो। और मसाले शुद्ध होने चाहिए, अच्छी क्वालिटी की होने चाहिए, तभी वो अपना असर दिखाते हैं। आज हम आपको सिर्फ सात मसालों के बारे में बताएंगे जो अपने अंदर बहुत अच्छे हीलिंग गुण लिए हुए हैं। इनको सेवन करने से हीलिंग गुण के साथ साथ हमारी आयुर्वेदिक जो पद्धति है उससे सिद्ध होता है कि कितना अच्छा कार्य करते हैं। सबसे पहले आज मैं बात करूंगा एंटीबैक्टीरियल हल्दी की। बचपन में जब चोट लगती थी, माँ, दादी, नानी हमको हल्दी का लेप करते थे और हल्दी को ही पिलाते थे। यदि हल्दी बिना कलर की हुई है और हल्दी बहुत अच्छी क्वालिटी की है तो हमारे शरीर का इम्यून तंत्र स्ट्रांग होता है। हल्दी के अंदर एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होने के कारण हमारे शरीर बलिष्ठ बनता है और साथ ही साथ इसके अंदर एक तत्व है जिसका नाम है करक्यूमिन। और आज ये रिसर्च में पाया जा रहा है कि करक्यूमिन के सेवन से कैंसर के गुण खत्म होते हैं। जिसको कैंसर की शिकायत बन रही हो उसको यदि हल्दी सेवन कर रहा है तो बहुत लाभ मिलता है। एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होने के कारण हमारे शरीर के अंदर कहीं भी सूजन हो तो निश्चित रूप से उसमें भी हमको लाभ मिलता है। जब भी कभी शादी होती है तो हल्दी का ही उपटन लगाया जाता है। तो आप ये सोच सकते हैं कि हल्दी का उपटन लगाने से दुल्हन कितनी सुंदर लगती है यदि हम नियमित रूप से उसको चेहरे पर लगाएं या शरीर पर उसकी मालिश करें या हफ्ते में एक से दो बार इसको ऐसा करें तो हमारे शरीर की जो त्वचागत रोग हैं वह तो दूर होते ही हैं, साथ ही साथ हमारे शरीर की सुंदरता बढ़ती है। और इम्यूनिटी पावर, जो व्यक्ति कच्ची हल्दी पानी में पका के प्रातःकाल बिना कुछ खाए पिए चाय की तरह सेवन करे तो उसको बहुत लाभ मिलता है। जो व्यक्ति नियमित रूप से हल्दी का सेवन करता है उसकी आईसाइट बहुत अच्छी रहती है, आंखों के अंदर कोई इन्फेक्शन नहीं सताता। साथ ही साथ जिन लोगों को माइग्रेन सताता है तो प्रातःकाल आधी चम्मच हल्दी हम गर्म पानी के साथ सेवन करें तो उसमें भी हमको बहुत लाभ मिलता है।
दूसरा, आयरन से भरपूर, जिसका नाम है जीरा। जीरा हरे तन की पीरा। जीरा एक ऐसा मसाला है जिससे हम काफ़ी हद तक कुछ बीमारियों से निजात पा सकते हैं। आपने देखा होगा कभी-कभी यूटीआई बहुत ज़्यादा सताता है, पेशाब में बहुत ज़्यादा जलन होती है और पेशाब करते हुए ऐसा लगता है जैसे पिघला हुआ कांच निकल रहा हो। हम एक चम्मच जीरा पानी में पकाकर उसको चाय की तरह सेवन करें तो पेशाब खुल के आता है। पेशाब संबंधित कोई भी संक्रमण हो उससे भी हमको निजात मिलती है। साथ ही साथ जिन लोगों को बहुत ज़्यादा एसिडिटी समा परेशान करती हो, एक चम्मच जीरा खूब अच्छी तरह चबा लें और चबाकर ऊपर से गुनगुना पानी सेवन करें तो उनको एसिडिटी से ऐसे निजात मिलती है जैसे गधे के सिर से सींग, और 10 से 15 मिनट के अंदर ही उनको बहुत लाभ मिलता है। जिन लोगों को पेट में गैस बहुत बनती हो, पाचन तंत्र बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, उनको भी जीरे का सेवन ज़रूर करना चाहिए। कभी-कभी जैसे आज बरसात का मौसम चल रहा है और हमको पेट में कोई इन्फेक्शन सता जाए तो लूज मोशन होने की बहुत टेंडेंसी बनती है। यदि हम एक चम्मच जीरा भूनकर उसको चबाकर ऊपर से पानी पी लें तो लूज मोशन से हमको एकदम से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, तीसरा नंबर आया लाल तीखी मिर्च का। तीखी मिर्च हमको सीमित मात्रा में सेवन करनी चाहिए। बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से हमको गैस एसिडिटी या अल्सर इत्यादि बन जाते हैं। यदि हम सीमित मात्रा में लाल तीखी मिर्च का सेवन करें तो लाल तीखी मिर्च में एक सबसे अच्छा गुण है बैड कोलेस्ट्रॉल कम करना। जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल की दिक्कत हो या लिपिड प्रोफाइल उनकी डिस्टर्ब रहती हो, यदि ऐसे लोग सीमित मात्रा में लाल तीखी मिर्च का सेवन करें तो उनका एलडीएल लेवल काफ़ी तेज़ी से डाउन होने लगता है। और साथ ही साथ इसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ के कारण हमारा इम्यून तंत्र मजबूत होता है और हमको बहुत सी बीमारियां दूर रहती हैं। और साथ ही साथ इसको पानी के साथ सेवन करने से कैलोरीज बर्न होती हैं, या दाल या सब्जी में हम सेवन करें तो हमारी बॉडी की जो कैलोरीज एक्स्ट्रा हों तो वह बर्न होने लगती हैं। और साथ ही साथ इसके पाचक गुण बहुत अच्छे होते हैं, तो जो व्यक्ति लाल मिर्च का सेवन करते हों उनका पाचन तंत्र मजबूत होता है। चौथे नंबर पर है सुगंधित दालचीनी। और कोरोना टाइम में ये सिद्ध भी हो गया कि जो व्यक्ति दालचीनी का सेवन करे उसकी इम्यूनिटी पावर बहुत तेज़ी से बढ़ती है। दो तीन चुटकी दालचीनी हम शहद मिला करके ऊपर से दूध पिएं। जिन व्यक्तियों का शुक्राणु कम हो जिन लोगों की इम्यूनिटी पावर कम हो, जिन लोगों के शरीर में कमजोरी का प्रवेश हो और शरीर बलिष्ठ ना हो, ऐसे लोग यदि इसको सेवन करें तो शरीर में तेज़ी से बल का भंडार होता है और साथ ही साथ हमारी स्पंद स्तंभक शक्ति बहुत इम्प्रूव होती है। जिन लोगों का मूड स्विंग होता हो, अक्सर जिन लोगों का मूड कभी बहुत अच्छा और कभी बहुत बुरा होता हो, ऐसे लोगों को दालचीनी का सेवन ज़रूर सेवन करना चाहिए। और इसके अंदर फाइबर होने के कारण हमारा पाचन तंत्र मजबूत रहता है। साथ ही साथ जिन लोगों का डायबिटिक लेवल थोड़ा बढ़ रहा हो, उनको इस दालचीनी का सेवन अवश्य करना चाहिए। पांचवें नंबर पे आया पेट के लिए अज अजवाइन, जिसको यवानी भी कहते हैं, और इसके लिए कहा भी है एका यवानी सतमन पाचिका। जो व्यक्ति अजवाइन का सेवन करे तो सौ बीमारियों से पेट की हमको निजात मिलने लगती है। इसके सेवन से गैस, एसिडिटी तो दूर होती ही है, हम कुछ गरिष्ठ भोजन भी कर लें तो उसका भी पाचन बहुत तेज़ी से होता है। साथ ही साथ जिन बच्चों के पेट में कीड़े हों, यदि ऐसे बच्चे अजवाइन का चूर्ण करके आधी चम्मच खट्टे मट्ठे के साथ सेवन करें तो पेट से कीड़े भी निकलने लगते हैं। और साथ ही साथ जो व्यक्ति भूख से परेशान हो, उनको भूख ना लगती हो तो अजवाइन को थोड़ी सी भून के आधी से एक चम्मच दिन में दो बार पानी के साथ सेवन करें तो उनको भूख बहुत तेज़ी से बढ़ती है। छठे नंबर पर है गरम मसाले की शान जायफल। जायफल इसके गुणों से कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो परिचित ना हो। किसी व्यक्ति के मुंह से दुर्गंध आती हो या दांतों में सड़न हो रही हो, पायरिया की शिकायत हो, मसूड़ों से खून आता हो, उसको जायफल का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा है। जिन लोगों का दिमागी तौर से कमज़ोर हो या अल्जाइमर की शिकायत हो या मेमोरी वीक होती हो, उनको भी जायफल का सेवन जरूर करना चाहिए। और सातवें नंबर पर आया स्वास्थ्य के लिए ज़बरदस्त जो चीज़ है उसका नाम है लौंग। और जो व्यक्ति एसिडिटी से बहुत परेशान हो उसको एक लौंग यदि चूसे तो उसको बहुत लाभ मिलता है। साथ ही साथ जिन व्यक्तियों के दांत में कीड़े लग गए हों, दांतों में बहुत ज़्यादा सड़न हो, मुंह से बदबू आती हो, मसूड़ों से खून आता हो, उनको लौंग का तेल या लौंग एक मुंह में रख के अवश्य चूसना चाहिए। और कभी-कभी हमको बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी, जुकाम सताता है, ऐसे व्यक्ति भी यदि लौंग के साथ काली मिर्च का सेवन करें उनको निश्चित रूप से लाभ मिलता है।
दोस्तों, आज हमने आपको सात मसाले जो हमारे घर में विद्यमान रहते हैं उनके हीलिंग गुण के बारे में बताया। मैं आपको नित नई जानकारियाँ देता ही रहता हूँ और आपसे एक बात कहूँगा कि आप हमारा YouTube channel Adarsh Ayurvedic ज़रूर सब्सक्राइब करें और करवाएं और साथ ही साथ इसका बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। हमारे दूसरे social media Adarsh Ayurvedic pharmacy के नाम से हैं, आप उनको ट्विटर, लिंक्डइन, Facebook पेज और Instagram पर देख सकते हैं। आप उनको भी ज़रूर फॉलो करें। और मैं आपसे ऑनलाइन ऑफलाइन हर समय उपलब्ध रहता हूँ। निःशुल्क परामर्श के लिए आप कभी भी मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।